हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका ncert सीरीज़ में। तो आज हम कवर करने की कोशिश करेंगे chapter 2 को। स्पेशल अगर हम बात करें तो आज हम, अ, इस सेकंड चैप्टर के अंदर कवर करने की कोशिश करेंगे पैलियोलिथिक को, और जो नियोलिथिक की जो लाइफ है और उनमें जो कैसी सोशल स्ट्रक्चर है उन सब के बारे में हम, अ, नेक्स्ट वीडियो के अंदर रीड करेंगे। अगर हम बात करें पैलियोलिथिक की, स्टोन एज के बारे में अगर हम बात करें तो फ्रेंड्स हमने मतलब कि जो भी हंटिंग और गैदरिंग से स्टोन एज की लाइफ से जो स्टार्ट हुआ है और हंटिंग एंड गैदरिंग के टाइम में क्या सोशल चेंजेस आए, क्या ह्यूमन बीइंग्स क्या खाया करते थे, क्या पिया करते थे, उन सब चीज़ों के बारे में आज हम इस चैप्टर में जानने की कोशिश करें, अ, कोशिश करेंगे। अगर हम चैप्टर की बात करें तो चैप्टर का नाम ही दिया गया है hunting and gathering to grow to growing food. तो अगर बात करें तो इसके अंदर बात किया गया है कि कैसे हंटिंग एंड गैदरिंग से, ए, ए, जो ह्यूमन बीइंग थे, अर्ली जो मानव थे, उनकी जो लाइफ थी फिर कैसे एक स्टेबल लाइफ के रूप में हुआ, कैसे वो लोग एक जगह स्टेबल रूप से रहने लगे और फिर उसके बाद में वहाँ पे डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल और एग्रीकल्चर का जो आविष्कार हुआ उन सब के बारे में इसमें बताया गया है। तो फ्रेंड्स अगर हम चैप्टर की अगर, ए, स्टार्ट करें तो स्टार्ट, अ, फर्स्ट बात इसके अंदर दी गई है कि स्टोन एज के बारे में बताया गया है कि वहाँ पे सोसाइटी के किस टाइप से फंक्शन करती थी। तो बेसिकली अगर हम बात करने की बात करें तो अगर हम बात करें कि इस चैप्टर में हम क्या, क्या और कैसे सीखेंगे, तो अगर हम बात करें तो सबसे पहले हम सोर्सेज के बारे में बता देंगे कि किन चीज़ों से हमें पता लगा कि वो लोग स्टोन्स को यूज़ किया करते थे, कहाँ से हमको पता लगा, ऐसी कौन सी साइट्स है जहाँ से हमको ये जानकारी पता लगी कि जो जो सोर्सेज हैं। उसके अलावा ये लोग कौन थे, कैसे थे, कहाँ रहा करते थे, कौन से टूल्स का यूज़ किया करते थे, ट्रैवल करते थे या नहीं करते थे, अगर ये लोगों का मूवमेंट था तो कितना मूवमेंट था, क्या ये लोग नॉर्थ इंडिया से साउथ इंडिया तक मूवमेंट किया करते थे। इसके अलावा इनकी बात करेंगे ऑक्यूपेशन की, क्या हंटर एंड गैदरर्स का एक ही ऑक्यूपेशन था कि हंटिंग एंड गैदरिंग, इसके अलावा कोई दूसरा काम नहीं था कि इनके पास में। सो इन सब चीज़ों के बारे में हम जानने की बात करें, कोशिश करेंगे। अगर हम बात करें फ्रेंड्स इस चैप्टर की तो हमने यहाँ पे जानने की कोशिश की कि ये जो जीरो है, जीरो से अगर पे, अगर अर्लियर टाइम की अगर बात करें तो बिफोर कॉमन एरा उसको बोला जाता है और इसको कॉमन एरा के बारे रूप में जानने की कोशिश करेंगे। तो हमने फ्रेंड्स, अ, कल जो चैप्टर 1 है उसके अंदर भी जानने की कोशिश की कि जे-, जो चैप्टर 1 के अंदर सोर्सेज के बारे में पता किया था कि कहाँ पे सिविलाइजेशन का डेवलपमेंट हुआ था। तो अगर इस चैप्टर की अगर बात करें तो अर्ली फेज ऑफ लाइफ के ऊपर दिया गया है और इसके अंदर बताया जाता है स्टोन एज के बारे में बताया जाएगा इसके अंदर। फिर उसके बाद में स्टोन एज के अंदर जो स्टार्टिंग का जो स्टोन एज है उसके अंदर जो, जो टूल्स थे, जो स्टोन्स थे, उनकी जो साइज़ थी वो लार्जर थी। फिर उसके बाद में वो साइज़ के अंदर धीरे धीरे डिक्रीज होएगा। फिर बाद में जो लेटर फेज है ये ये अगर हम बात करें स्टोन्स की जहाँ साइज़ लार्जर है तो वो अर्ली फेज है। फिर उसके बाद में जो लेटर फेज आएगा जिसके अंदर स्टोन्स की साइज़ का डिक्रीज होएगा, जिसको मीजोलिथिक बोला जाता है, फिर नियोलिथिक के अंदर आएंगे। और इसके बाद में चालकोलिथिक पीरियड का डेवलपमेंट, सिविलाइजेशन का डेवलपमेंट, धीरे धीरे लोग यहाँ पे एक जगह सिविलाइज होने की कोशिश करेंगे। तो इन सब चीज़ों के बारे में हम यहाँ पे जानने की कोशिश करेंगे इस चैप्टर के अंदर में। तो फ्रेंड्स, अगर यही है हमारा कि जो पाषाण युग था, जो पत्थरों का जो युग था, उसके बारे में हम यहाँ पे इस चैप्टर के अंदर जानने की कोशिश करेंगे। सो फ्रेंड्स, चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। फिर अगर चैप्टर को स्टार्ट करें तो सबसे पहले बात करें अगर पैलियोलिथिक की, तो पैलियो का जो वर्ड होता है, जो पैलियो वर्ड है उसका मतलब है कि ओल्ड, और लिथिक का मतलब है स्टोन। तो पाषाण काल के बारे में इसमें बताया गया है, पाषाण मतलब पत्थर। तो पाषाण काल के बारे में इस चैप्टर के अंदर बताया गया है कि ओल्ड, पुराने ज़माने में जो स्टोन पीरियड था, जो स्टोन एज था, तो स्टोन एज के टाइम के बारे में इस पैलियोलिथिक वर्ड का मतलब है। अगर हम बात करें कि उस टाइम पीरियड के अंदर कौन लोग थे जो रहा करते थे, तो उनको बेसिकली हंटर एंड गैदरर्स कहा जाता है। जो फूड को कलेक्शन उनका मेन जो टाइम पीरियड था, जो अगर अगर हम उनके पूरे डे लाइफ की बात करें तो मेन जो पर्पस था लाइफ का वो था कि food gathering for surviving the life के लिए। अगर हम टाइम पीरियड की बात करें, टू मिलियन ईयर अगो से लेकर जो बारह हज़ार ईयर्स तक जो टाइम पीरियड है ईयर अगो तक, इसमें पैलियोलिथिक के बारे में बताया गया है। अगर हम स्पेशल पैलियोलिथिक की भी अगर हम बात करें तो पैलियोलिथिक की अगर हम बात करें तो इसको भी तीन फेजेज में डिवाइड किया गया है, upper palaeolithic, meso paleo, middle palaeolithic and lower palaeolithic के बारे में इसमें बताया गया है कि अपर पैलियोलिथिक जिसमें ह्यूमन को बहुत ही ज़्यादा जो पत्थर थे उनका जो साइज़ था बहुत ही लार्जर था, उसके बाद में कम डिक्लाइन होता है। तो इन सब चीज़ों के बारे में इस चीज़ में चैप्टर के अंदर बताया गया है। तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें मीजोलिथिक की, आगे हमने पैलियोलिथिक के बारे में रीड किया कि पैलियोलिथिक के अंदर up to twelve million million years ago तक, ट्वेल्व थाउजेंड ईयर्स अगो तक यहाँ पे था। तो ट्वेल्व थाउजेंड से अगर हम टेन थाउजेंड के पीरियड की बात करें तो इसको मिडल स्टोन एज बोला जाता है। मीजोलिथिक, मीजो मतलब स्मॉल और लिथिक मतलब पत्थर की जो बात की गई है, तो मीजोलिथिक के बारे में इसमें बताया गया है। मीजोलिथिक की बात करें तो ट्वेल्व से टेन तक के है। इसके अंदर जो स्टोन था, जो टूल्स थे जिनको यूज़ कर किया करते थे जो पूर्व जो हमारे अर्ली ह्यूमन बींग्स हैं, जो अगर यूज किया करते थे, तो साइज जो स्टोन स्टोन की जो साइज़ थी, जो टूल्स की जो साइज़ थी वो चेंज हुई थी। इसके अलावा माइक्रोलिथ को, जो छोटे पत्थरों को यूज़ किया जाता था, इसका एक रीज़न अगर इसमें बताया जाता है कि इन्वायरमेंट का भी चेंजेस हुआ था, क्योंकि इंडिया का अगर हम पोजीशन की अगर हम बात करें तो ट्रॉपिकल इन्वायरमेंट यहाँ पे है, और ट्रॉपिकल इन्वायरमेंट की बात करें तो ग्रासेस का डेवलपमेंट ज़्यादा हुआ था। ग्रासेस के डेवलपमेंट की वजह से ग्रासेस का ज़्यादा उगाने की वजह से क्या हुआ फ्रेंड्स कि अगर हम बात करें तो घासे, ग्रास अगर ज़्यादा उग पाई तो वहाँ पे वही जानवर ज़्यादा आएंगे जो घास के ऊपर डिपेंड है। तो यहाँ पे डियर्स, एंटीलोप, इन सब का जो जो संख्या थी, जो नंबर्स थे वो कंटिन्यू इंक्रीज करते हैं। तो उनका जो हंटिंग करने के लिए स्पेशली माइक्रोलिथ या जो विशेष जो जो शार्प पत्थर है जिनसे हंटिंग अच्छे वे से की जा सकती है, उन सब पत्थर्स को यहाँ पे यूज किया गया। स्टोन जो स्पेशल जो स्मॉल वाले जो स्टोन्स हैं उनको यूज किया गया। इसके बाद में हम नियोलिथिक की भी बात करेंगे, जो हम नेक्स्ट चैप्टर के अंदर, नेक्स्ट वीडियो के अंदर बात करेंगे। इसके अंदर बताया गया है कि एग्रीकल्चर का वहाँ डेवलपमेंट हुआ। अगर हम सेकेंड फेज़ की अगर हम बात करें, मीजोलिथिक की अगर हम बात करें, मध्य पाषाण काल की अगर हम बात करें, तो मध्य पाषाण काल के अंदर फ्रेंड्स क्या हुआ कि मध्य पाषाण काल के अंदर इन्वायरमेंट का जब चेंजेस आया तो जो पत्थर, जो डिफरेंट काइंड ऑफ स्पीसीज का जब डोमिनेशन इंक्रीज हुआ और उनका जो हंटिंग करने के लिए स्पेशल काइंड ऑफ स्टोन्स की ज़रूरत हुई, तो मोर शार्प होने चाहिए। तो उसके लिए जब छोटे स्टोन्स का जब यूज़ किया गया तो नियोलिथिक उनका यूज़ किया गया। उसी के साथ साथ यहाँ पे छोटे स्टोन्स की वजह से उस उनके अंदर फ्रिक्शन हुआ, फ्रिक्शन की वजह से फायर फायर का डेवलपमेंट हुआ। तो हम इस चैप्टर के अंदर हम रीड करेंगे फायर का डेवलपमेंट भी इसी टाइम में हुआ है। फायर के डेवलपमेंट के साथ ही हम देखेंगे कि फायर का use multiple times multiple things के लिए किया जाता था। फूड का अगर हम बात करें, खाने को पकाने के लिए, फूड कुकिंग के लिए किया जाता था। इसके अलावा अगर हम बात करें वेदर से हम प्रोटेक्ट करें, अगर कोल्ड वेदर है तो उससे हम प्रोटेक्ट करने के लिए, जानवरों को डराने के लिए, उनके अपने डिफेंस के लिए भी अगर हम बात करें तो फायर का यूज किया जा सकता था, किया जा किया जा किया गया था उस टाइम में। इसके साथ ही जब अगर हम जानवरों की बात करें तो डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल स्टार्ट हुआ। डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल स्टार्ट हुआ तो नियोलिथिक पेज में हम देखेंगे कि वहाँ पे एग्रीकल्चर का डेवलपमेंट हुआ उन्हीं जानवरों की वजह से, उन्हीं की हेल्प ली गई कि एग्रीकल्चर के डेवलपमेंट के लिए। तो इससे पहले वाले हमने वीडियो के अंदर हम देखा था कि कैसे राइस का डेवलपमेंट हुआ था, जो नॉर्दर्न ऑफ विंध्या के नॉर्थ में, जो नहीं नर्मदा के जो नॉर्थ में जो राइस का डेवलपमेंट हुआ, उन सब के बारे में हमने चैप्टर वन के अंदर रीड किया है। सो फ्रेंड्स नेक्स्ट चलते हैं। तो इसके बारे में हम जानने की कोशिश कर कर रहे हैं कि सबसे पहले कि हमको कैसे पता लगा कि स्टोन के जो सोर्सेज हैं, कि वहाँ पे जो सोर्सेज हैं वो कौन कौन से थे, इसके सिर्फ स्टोन के सोर्सेज ही थे। तो इसके अलावा इसमें हम फ्रेंड्स जानने की कोशिश करते हैं वहाँ पे स्टोन के सोर्स भी थे, इसके अलावा वुड को भी यूज, यूज किया करते थे। कभी कभी वो लोग क्या किया करते थे कि स्टोन को ही वुड के साथ में कंबाइन करके उसको भी एक हंटिंग के रूप में यूज किया करते थे। इसके अलावा अगर हम बात करें बोन्स के भी सोर्सेज हमको मिलते हैं कि उस टाइम की जो बोन्स का जो स्टडी करने के बाद में पता लगता है कि वो जो कौन से टाइम पीरियड की बोन्स हैं। तो ये सब चीज़ों को हम यूज़ किया जा सकता है। इसके अलावा अगर यहाँ पे दिया गया है कि स्टोन का जो मल्टीपल यूज़ था, स्टोन का यूज़ किस टाइप से किया जाता है, स्टोन का जो बेसिकली जो यूज़ है वो किया जाता था मीट और जो बोन है इनका कटिंग के लिए। इसके अलावा अगर हम बात करें जो पेड़ था, या अगर हम बात करें पेड़ की, तो कोई पेड़ है, पेड़ की जो छाल है, छाल को भी यहाँ पे अगर काटने के लिए बात की इसका उसको यूज़ किया जाता। तो बार्क के लिए भी यहाँ पे स्कार्प करने के लिए भी हम स्टोन का यूज़ कर सकते थे। इसके अलावा अगर हम फ्रूट्स की बारे बात करें, रूट्स की बात करें, इनको चॉप करने के लिए भी यहाँ पे स्टोन टूल्स का यूज़ किया जाता था। अगर हम बात करें वुड का यूज़ का, यहाँ पे बताया गया है कि वुड जो था बेसिकली जो लकड़ी था, लकड़ी का यूज़ किस टाइप से किया गया, फायर के फायर के लिए यूज़ किया गया। इसके अलावा हम देखेंगे कि वुड से ही इन लोगों ने अपनी हट्स, अपनी झोंपड़ियाँ बनाई, उसके अंदर रहना स्टार्ट किए, तो स्टेबल लाइफ का यहाँ पे डेवलपमेंट हुआ। इसके अलावा अगर हम बात करें टूल्स के रूप में भी यूज़ किया गया, हम भी हमने बात की कि ये कोई वुड है, वुड के साथ में अगर इन्होंने स्टोन को कंबाइन कर दिया और उसको यूज़ किया टूल्स के रूप में, तो ज़्यादा बेनिफिशियल है, ज़्यादा अच्छे वे से वहाँ पे यूज़ किया जा सकता है। कभी किसी भी अगर जानवर की हम बात करें, जानवर को अगर मीट को अच्छी वे से कटिंग करने के लिए, जानवर का अच्छे वे से हंटिंग करने के लिए इस टूल्स का यूज़ किया जा सकता है। तो ये सब कुछ टूल्स थे जिनके बारे में हमको यहाँ पे जानकारी मिलती है कि टूल्स में क्या-क्या थे, सोर्सेज क्या-क्या थे, क्या स्टोन टूल्स ही थे, नहीं स्टोन टूल्स के अलावा वुड के टूल्स भी थे। इसके अलावा अगर हम बात करें बोन्स भी हैं, वहाँ की स्टडी उन सब चीज़ों के बारे में बताती है, पैलियोलिथिक एज के बारे में। इसके अलावा बात करें टूल्स का क्या-क्या यूज़ किया जाता था, तो अगर हम टूल्स के यूज़ की अगर हम बात करें तो मीट के कटिंग इन सब चीज़ों के बारे में यहाँ पे हमको पता लगा। और वुड के बारे में हमको यहाँ पे पता लगा कि वुड का यूज़ क्या था, फायर के लिए तो था ही था। इसके अलावा हट्स डोमेस्टिक मतलब कि घर बनाने के लिए भी था। इसके अलावा टूल्स के बारे में टूल्स के लिए भी था। तो ये सब चीज़ें हमको पता लगती हैं। तो हम फ्रेंड्स नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट की अगर हम बात करें तो ये कुछ फ़ोटोज़ हैं जिनके अंदर दिखाया गया है कि कैसे स्पेशल जो ये फर्स्ट वाला जो पिक है इसके अंदर दिखाया गया है कि फ़ोटो है, इसके अंदर दिखाया गया है कि कैसे वो स्टोन टूल्स को मेकिंग है। तो अगर फ्रेंड्स आपको पता हो तो जो स्टोन टूल्स का जो मेकिंग वाली जो साइट होती थी उसको फैक्ट्री साइट बोला करते थे, फैक्ट्री साइट। तो हमको एंशिएंट जब हम पैलियोलिथिक एज की जब साइट्स के बारे में रीड करेंगे तो आपको पता लगेगा कि फैक्ट्री साइट्स जो हैं काफ़ी सारी फैक्ट्री साइट्स थी। अगर स्पेशली हम बात करें तो हुंसगी एक नाम की जगह है यहाँ पे हमारे कर्नाटका में, तो वहाँ पे की जो साइट्स थी वो डोमेस्टिकेशन, अगर उस साइट की बात करें तो साइट के अंदर ही फैक्ट्री साइट भी थी वो, उसके इसके साथ साथ हैबिटेशन साइट भी थी वो, वहाँ पे लोग रहा भी करते थे और वहीं पे ही टूल्स का मेकिंग भी किया करते थे। अगर इसके अलावा अगर हम बात करें फ्रेंड्स, यहाँ पे जो लोग जैसे यूज़ कर रहे हैं इन टूल्स को कि हंटिंग के लिए या वेट कर रहे हैं हंटिंग का, इस सेकंड वाली जो फ़ोटो है इसमें दिखाया गया है। तो ये इनके सब के बारे में थे। अगर हम नेक्स्ट बात करें कि वो लोग हंट तो किया करते थे, हमने टूल्स के बारे में देखा कि टूल्स उन लोगों ने यूज़ किए, बट वो टूल्स के बारे में अब नेक्स्ट बात करने की बात ये है कि टूल्स का यूज़ क्या करे, क्या करते थे। तो सबसे पहले इसमें बताया गया कि वाइल्ड एनिमल का जो वाइल्ड एनिमल को, फिश को, बर्ड्स को, इन सबको हंट करने के लिए वो लोग यूज़ किया करते थे इन टूल्स का। दूसरी बात की गई है फ्रूट्स के लिए वो यूज़ करते थे, रूट्स या एग्स के लिए यूज़ किया करते थे, नट्स के लिए यूज़ किया, सीड्स के लिए, लीव्स के लिए, इन सब चीज़ों को यूज़ किया करते थे। तो फ्रेंड्स ये चीज़ शो करती है कि उन लोगों को जानकारी थी कि फ्रूट्स कब आते हैं, कि कौन सा फ्रूट्स है, फ्रूट्स और रूट्स के बीच में डिफरेंस जानते थे। Even they peoples know about the seasons कि कौन से सीजन के अंदर फ्रूट्स आते हैं, तो वो लोग प्रॉपर वे में जाए। इस, इसके अलावा वो लोग ये भी जाना करते कौन सी चीज़ खाने की है, कौन सी चीज़ नहीं खाने की है। तो वो सेग्रीगेशन जो लाइफ का है कि पॉइजनस तो नहीं है कोई चीज़, तो उन सब चीज़ों के बारे में वो जाना करते थे। उनको अगर बात करें वेजिटेशन का अच्छे से जानकारी थी अर्ली जो अर्ली जो मैन था उनको। सो फ्रेंड्स ये लोग जो हंट किया करते थे उसके बारे में हमने यहाँ पे जाना कि हंट क्या किया करते थे। इसके अलावा सिर्फ मीट का ही वो लोग उनका डाइट डाइट के अंदर नहीं था, इसका फ्रूट्स भी था, एग्स भी थे, नट्स भी थे, सीड्स भी थे, लीव्स भी थी। तो ये सब चीज़ें भी इनके बारे में यहाँ पे हमको जानते। अब दूसरी अगर हम बात करें तो फ्रेंड्स ये बात निकल के आती है कि वो लोग एक जगह रहा करते थे या नहीं रहा करते, क्या वो लोग ट्रैवल किया करते थे या नहीं करते थे। तो अगर हम उस इस टॉपिक की अगर हम बात करें तो सबसे पहले अगर हम बात करें जिन लोगों के बारे में हम पढ़ाई कर रहे हैं तो बेसिकली वो लोग हंटर और गैदरर्स थे। जब मेन ऑक्यूपेशन तो उन लोगों का हंटिंग था फॉर सर्वाइविंग, तो हंटिंग किया करते थे। तो सबसे अगर मेन रीजन की अगर हम बात करें तो सबसे पहली बात तो ये है कि वो लोग कभी भी एक जगह स्टेबल नहीं रहा करते थे। उसके पीछे भी कुछ रीज़न है अगर हम बात करें, क्योंकि फूड की सर्च के लिए वो एक प्लेस से दूसरे प्लेस के लिए जाया करते थे फूड की सर्च के लिए, तो कॉन्स्टेंटली मूव किया करते थे। अगर हम बात करेंगे जो लेटर फेज है इन द मीजोलिथिक या नियोलिथिक फेज की अगर हम बात करेंगे, जब डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल होगा, जब वो प्रॉपर वे में एक जगह स्टेबल रहेंगे तो उस टाइम में वो उन लोगों का जो मूवमेंट है वो ज़्यादा नहीं रहेगा और उस, उसी की वजह से लेटर फेज में सिटीज़ का डेवलपमेंट होगा, सिटीज़ के डेवलपमेंट से सिविलाइजेशन का डेवलपमेंट होगा, फिर वो स्पेशल वो जो सिविलाइजेशन है वो बैंक के किनारे आएंगी कोई भी रिवर के। तो अगर मेन रीज़न की अगर हम बात करें कि उनका जो मूवमेंट था, अर्ली जो मैन का जो अगर मूवमेंट था वो, तो उसके पीछे रीज़न क्या है। तो उसके पीछे अगर रीज़न देखें तो सबसे पहले रीज़न है कि they peoples are hunter and gatherers. तो उसका मेन रीज़न है कि वहाँ पे एनिमल्स की कमी, कि हो सकता है कि एनिमल्स की कमी हो जाती हो तो इस वजह से उन लोगों को मूव करना होता हो कि हंटिंग एंड गैदरिंग के लिए, कि जहाँ पे एनिमल्स की जो संख्या हो ज़्यादा हो उनके हंटिंग एंड गैदरिंग के लिए। दूसरा, उन लोगों को सीजन्स की जानकारी थी, they people know properly know about the segregation कि कौन सी चीज़ खाने की है, कौन सी चीज़ नहीं खाने की है, वेजिटेशन का उनका प्रॉपर जानकारी था। वो पीपल्स अगर जानते थे फ्रूट्स के बारे में कम्प्लीटली जानकारी थी कि सर्दी के अंदर कौन सा फ्रूट आता है, गर्मी के अंदर कौन सा फ्रूट आता है, तो उन सब के बारे में इनको जानकारी थी। तो इसकी वजह से भी एक रीज़न हो सकता है, फ्रूट्स की वजह से भी उनका मूवमेंट। तीसरा मूवमेंट जो बताया गया है, तीसरा जो रीज़न है, थर्ड रीज़न, उसके बारे में बताया गया कि पानी की कोई लोकेशन ऐसा हो जहाँ पे पानी का कमी हो जाता हो। तो बेसिकली ये देखा गया है कि जो अर्ली जो सिटीज़ का जिनका भी डेवलपमेंट हुआ है वो maximum cities near the river हैं। तो नियर रिवर होने की वजह से उसका मेन रीज़न यही है, अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर वहाँ पे काफ़ी अच्छे से है। अगर फ्रेंड्स हम नेक्स्ट अगर हम बात करें, नेक्स्ट का अगर उनकी बात की गई है कि वो लोग काम क्या किया करते थे, वर्क क्या किया करते थे। अगर वर्क की अगर हम बात करें तो hunting and gathering उनका मेन वर्क था। Main work is hunting and gathering. इसके अलावा वो टूल भी बनाया करते थे। अगर हम टूल मेकिंग की बात करें तो टूल किस टाइप से बनाया करते थे, दो पत्थर को लिया, इन इनको आपस में अगर फ्रिक्शन किया तो उसको बोलते हैं स्टोन ऑन स्टोन। तो इसकी वजह से फायर का जनरेशन हुआ। फायर का जनरेशन हुआ तो they people know about the कि फायर का यूज़ कैसे करना है। फायर बेसिकली यूज़ किया जाता था कुकिंग ऑफ द फूड. इसके अलावा जानवर को स्केयर करने के लिए, कोई भी एनिमल को, इसके अलावा खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए सर्दियों में, स्पेशल विंटर्स के अंदर। तो first is about the hunting and gathering. तो hunting and gathering उनका मेन वर्क था। सेकंड वर्क की अगर हम बात करें तो टूल मेकिंग था। टूल मेकिंग में एक जो टेक्निक हमने देखी स्टोन ऑन स्टोन अगर करते हैं। दूसरा अगर प्रेशर फ्लेकिंग की तरह अगर टूल बनाया करते थे, लाइक द जो प्याज के छिलके होते हैं उस टाइप से निकालना, कि सेपरेट करना एक एक टूल को, तो उस टाइप से ये दूसरा जो वे है टूल मेकिंग का। और तीसरी बात की गई है कि पेंटिंग, वो लोग पेंटिंग भी बहुत किया करते थे। अगर आप इंडिया में अगर आप देखोगे तो आपको भीमबेटका नाम की एक जगह है मध्य प्रदेश के अंदर, तो भीमबेटका के अंदर आपको वहाँ पे अगर पेंटिंग्स के बारे में मिलेगा आपको कि आ, आ, जो पैलियोलिथिक एज के अंदर लोग पेंटिंग क्या किया करते हैं। तो पेंटिंग से बेसिकली आपको सोशल स्टेटस के बारे में पता लगेगा कि पेंटिंग किस टाइप से, पेंटिंग में क्या क्या शो किया गया है। और आपको बेसिकली जो भीमबेटका जो नेचुरल केव है नियर द भोपाल, तो भीमबेटका के पास आपको ये भीमबेटका केव के अंदर आपको ये भी देखने को पता लगेगा कि जो पेंटिंग है उसके अंदर दिखाया गया है क्या हंटिंग, जो एनिमल का जो हंटिंग किया जा रहा है उसके, उसके अंदर सिर्फ मेंस ही हैं, क्या वुमेंस का पार्टिसिपेशन hunting and gathering के अंदर नहीं था। तो ये सब चीज़ें के बारे में आपको पेंटिंग के अंदर जानकारी मिलेगी फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अगर हम सेकंड चैप्टर की अगर हम बात करें तो इसके अंदर कुछ पेंटिंग दिखाई गई है, और यही पेंटिंग जो अर्ली जो पैलियोलिथिक एज है उसी एज के टाइम में ये फ्रांस के अंदर भी एक पेंटिंग दिखाई गई है। अगर हम इंडिया की बात करें तो रॉक पेंटिंग, और रॉक पेंटिंग क्या बताती थी, जैसे इसमें बताया गया है कि अगर हम इंडिया की अगर हम बात करें तो मध्य प्रदेश और सदर्न उत्तर प्रदेश वाला जो एरिया है वहाँ पे रॉक पेंटिंग्स बेसिकली मिली हैं अर्ली जो पैलियोलिथिक एज की। इसके अलावा फ्रांस की भी ये चीज़ बताई गई है कि वहाँ पे भी hunting and gathering के बारे में ही बताया गया था। बेसिकली जो पेंटिंग्स हैं वो शो करती हैं कि जो ऑल ओवर वर्ल्ड में जो अर्ली फेज ऑफ ह्यूमन का जो अर्ली फेज था उसमें सेम ही कल्चर था, hunting and gathering. सो इन सब चीज़ों के बारे में आपको पता लगता है।
फ्रेंड्स, इसके अलावा अगर हम बात करें नेक्स्ट, ये इंडिया में एक और पेंटिंग है जो हंटिंग एंड गैदरिंग से रिलेटेड है। तो ये पेंटिंग्स आपको अगर आप भीमबेटका में कभी विजिट करते हो नियर द भोपाल, तो आपको वहाँ के बारे में आपको पता लगेगा। फ्रेंड्स, आप कमेंट सेक्शन में एक बात बताना कि भीमबेटका जो केव है उसको किसने मतलब कि सबसे पहली बार जो देश के सामने या जनता के सामने लाना है उनको लेके आए, तो उस पर्सन का नाम आप रीड करके बताना। तो उसके बारे में अगर आप, मैं बेसिकली अगर बात करूँ इलेवेंथ क्लास की जो आर्ट एंड कल्चर की ncert है उसके अंदर उनका नाम दिया गया है कि भीमबेटका केव के बारे में किस किन्होंने अपने को इंडिया के बारे में बताया भीमबेटका केव के बारे में। तो भीमबेटका केव्स की ये पेंटिंग्स हैं, इनके बारे में आप देखना फ्रेंड्स गूगल करके। तो नेक्स्ट अगर हम फ्रेंड्स अगर हम बात करें नेक्स्ट इसके बारे में साइट्स के बारे में बताया गया है, इनकी जो बेसिकली साइट्स कौन सी हैं। अगर हम साइट्स की बात करें तो कर्नूल की जो साइट है, कर्नूल जो आंध्र प्रदेश वाली जो साइट है, तो कर्नूल की जो साइट के अंदर बेसिकली बताया गया है कि फायर के एविडेंस फ्रेंड्स वहाँ पे हमको जानने को मिलते हैं। इसके अलावा अगर हम फ्रेंड्स बात करें पटने, पटने एक साइट है महाराष्ट्र के अंदर में, वहाँ पे अगर हम बात करें ओस्ट्रिच का एग मिला है वहाँ पे। और इसके अलावा अगर हम फ्रेंड्स अगर हम बात करें तो कर्नूल की साइट हो गई, पटने की साइट हो गई। पटने जो महाराष्ट्र के अंदर इलाका है, this is not Patna, पटने की साइट है। अगर हम बात करें कर्नूल की साइट में हमको फायर के एविडेंस मिले हैं। पटने की जो साइट है वहाँ पे लार्ज क्वांटिटी में हमको ओस्ट्रिच के जो एग्स हैं, एग्स के ऊपर पेंटिंग भी की गई है friends, painting on the egg shells के ऊपर में। इसके अलावा हुंसकी की जो साइट है, जो कर्नाटका के अंदर हुंसकी है, वहाँ की जो साइट है वहाँ पे लार्ज क्वांटिटी के टूल्स मिले हैं। अगर इसके अलावा जो इस साइट की अगर हम बात करें तो फैक्ट्री कम हैबिटेशन साइट थी ये हुंसकी की जो साइट है। तो तीन मेजर जो साइट्स हैं। इसके अलावा भीमबेटका है जहाँ पे केव, केव्स मिले हैं जो मध्य प्रदेश के अंदर है। कर्नूल की जो साइट आंध्र प्रदेश के जहाँ फायर के एविडेंस मिले हैं कि आग का आविष्कार वहाँ पे हो चुका था। इसके अलावा अगर हम पटने की साइट की बात करें जहाँ ओस्ट्रिच के जो एग सेल्स मिले हैं, तो ये बताता है कि उस टाइम में ओस्ट्रिच का ओस्ट्रिच उस टाइम में एग्जिस्ट किया करते थे। इसके बाद इसके अलावा हुंसकी की साइट बताती है कि वहाँ पे कैसे टूल्स की जो क्वांटिटी थी वो लार्ज क्वांटिटी के टूल्स वहाँ पे मिलते हैं। इसके अलावा हुंसकी के साइट के अंदर एक स्पेशल बात यह है कि फैक्ट्री कम हैबिटेशन जो साइट है कि जो टूल मेकिंग साइट और जो हैबिटेशन साइट है उनको एक साथ ही वहीं पे थी। सो इन सब के बारे में बताया गया। तो फ्रेंड्स इन साइट्स के बारे में आप एक बार देखना। इसके अलावा हम लेटर जो नियोलिथिक फेज के बारे में हम बात करेंगे तो उसके बारे में भी हम बताएंगे, जिसमें हम बुर्ज होम के बारे में बताएंगे, गुपकराल के बारे में बताएंगे जो जम्मू कश्मीर के अंदर लोकेटेड हैं, तो उनके अंदर बताएंगे कि कैसे जो पिट ड्वेलिंग का जो काम किया जाता था, पिट ड्वेलिंग जो स्पेशल बुर्ज होम की जो साइट है जिसके अंदर पिट ड्वेलिंग का काम था कि ह्यूमन अपने आप को पिट, एक पिट जो गड्ढा है वो बना लिया करते थे, उसी के अंदर रहा करते थे। तो उसके पीछे रीज़न था कि एक डिफेंस के लिए बनाया जाता था पिट ड्वेलिंग, या किस सर्दी की वजह से बनाया जाता था। इसके अलावा पोस्ट जो डेथ के बारे में भी कुछ बताया गया है कि इसी चैप्टर के अंदर जो लेटर फेज है उसके अंदर बताया गया है कि कि किस टाइप से वो लोग बिलीव किया करते थे कि पूर्व जन्म के अंदर बिलीव किया करते थे कि मैक्सिमम टाइम ये भी देखा गया है कि कोई भी ह्यूमन बीइंग का जो ब्यूरियल है उसके साथ में कुछ चीज़ें मिली हैं, लाइक द गोल्ड मिला है, या एक तो ब्यूरियल के अंदर अगर हम बात करें तो गोट का भी वहाँ पे एविडेंस मिले हैं। तो गोट का एविडेंस ये शो करता है फ्रेंड्स कि वो लोग पोस्ट जो बर्थ है उसके अंदर बिलीव किया करते थे। सो फ्रेंड्स आप इन साइट्स के बारे में एक बार देखना, जो बुर्ज होम की जो साइट है, बुर्ज होम की साइट की अगर बात करें जम्मू एंड कश्मीर में, चिरांद बिहार के अंदर है जहाँ राइस के एविडेंस मिले हैं। तो बुंद भीम भीमबेटका की साइट है, इसके अलावा करनूल की है, हुंसकी की साइट है, और यहाँ पटने जो साइट है। तो इन सब चीज़ों के बारे में आप फ्रेंड्स एक बार गूगल करके देखना। पटने की साइट में क्या मिला है फ्रेंड्स, ओस्ट्रिच के एविडेंस मिले हैं। So friends this is all about the today's lecture. तो आप इन सब चीज़ों के बारे में एक बार अच्छे से रीड करो। इसके अलावा अगर आपको साइट्स के बारे में देखना है कि साइट्स कौन-कौन सी हैं तो इन सब के बारे में आप गूगल करके एक बार देखिए। इसके अलावा जो लेटर फेज़ है, नियोलिथिक फेज़ के बारे में हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर बात करेंगे। तो फ्रेंड्स आप रीड कीजिए। Thank you, thank you very much.